हे गाइस, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है राजेश और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल TECH VLOG MANTRA। मेरे साथ आज के वीडियो के अंदर दोस्तों मैं बात करूंगा copyright free music की। आप में से भी बहुत सारे लोग दोस्तों जो यूट्यूब पे वर्क करते हैं, चैनल बना के रखे हुए हैं, वीडियोस बनाते हैं, तो आपको भी कभी ना कभी कॉपीराइट का इशू आया होगा। कभी भी आपने कोई ना कोई ऑडियो अगर आपने वीडियो के अंदर यूज़ किया और आपको नहीं पता है कि वो copyright free है या नहीं है, तो उसकी वजह से आपको भी कॉपीराइट का सामना करना पड़ा होगा। तो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता दोस्तों कि यूट्यूब खुद भी copyright free music provide करता है, जिसका इस्तेमाल आप अपने वीडियोस के background music के लिए कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि जो यूट्यूब प्रोवाइड करता है आपको ऑडियो लाइब्रेरी, जो आपकी फ्री में आपके यूट्यूब स्टूडियो के अंदर आपको देखने को मिलती है। बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि आपको कैसे download करना है वो म्यूजिक, कैसे उसका इस्तेमाल करना है। तो आज के वीडियो के अंदर दोस्तों मैं यही बताऊंगा कि आप यूट्यूब स्टूडियो के अंदर से जाके उस ऑडियो लाइब्रेरी का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं अपने वीडियोज़ के background music के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन के लिए जरूर दबाना है ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं आरंभ।
यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको जाना आपके यूट्यूब अकाउंट के अंदर। जैसे ही आप यूट्यूब अकाउंट के अंदर जाएंगे यूट्यूब स्टूडियो में, तो वहाँ पे आपको ये लेफ्ट साइड में दिखाई देते हैं dashboard, videos, playlist, analytics, comment वगैरह के ऑप्शन। जो इसके नीचे बिल्कुल सबसे नीचे आपको ऑडियो लाइब्रेरी का एक ऑप्शन दिखाई देता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा free music, sound effect, star, starred music. ये चीज़ें दोस्तों आपको बहुत सारा म्यूज़िक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। जितना म्यूज़िक आप चाहें download भी कर सकते हैं और यहाँ पे प्ले करके उसको सुन भी सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगता है तो वह आप download करिए। और यहाँ पे ही दोस्तों मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे आपको फ़िल्टर भी दिए गए हैं। यहाँ पे आप अपनी मर्जी से जो है वो यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। अगर आपको फ़िल्टर लगा के चेंज करना है तो यहाँ से आप जितने भी फ़िल्टर हैं वो लगा के यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई फेवरेट म्यूज़िक है तो वो आप यहाँ पे सर्च भी कर पाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको अलग अलग जॉनर के म्यूज़िक जो है वो यहाँ पे आप अलग से फ़िल्टर करके भी ढूंढ सकते हैं। ड्यूरेशन भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और भी दी गई है दोस्तों, वो है एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड और एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड, यानी कि बहुत सारे म्यूजिक यहाँ पे दोस्तों ऐसा भी है जिसको आप बिल्कुल फ्री में, जिसके लिए आपको कोई भी क्रेडिट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नहीं डालना होगा। और कुछ म्यूजिक ऐसा भी है जहाँ पे दोस्तों आपको एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड का मतलब ये है कि आपको कुछ ना कुछ क्रेडिट के रूप में वहाँ पे आपके डिस्क्रिप्शन में, आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डालना पड़ेगा, तो इस, उसके बाद आप उसको यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड का भी म्यूजिक मिलेगा और एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड का भी, यानी कि copyright free तो टोटली है भी, और साथ में अगर copyright free अगर आपको करना है तो आपको कुछ ना कुछ उसका जो क्रेडिट है वो आपको यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालना होगा। तो यहाँ पे आप जितना म्यूजिक चाहें उतना ले सकते हैं। यहाँ पे अनलिमिटेड आपको म्यूजिक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ दोस्तों। मान लीजिए आपको ये म्यूजिक पसंद है, मान लीजिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया और ये म्यूजिक जो है दोस्तों आपके सामने प्ले हो रहा है, आपको सुनाई भी दे रहा होगा। कोई भी म्यूजिक यहाँ पे आप प्ले करके देख सकते हैं, जो आपको पसंद आए वो आप रख सकते हैं। और सामने ही मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आपको लाइसेंस टाइप आपको दिखाई दे रहा है। ये देखिए, ये जो टैब है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये वाला जो कॉलम है इसके अंदर आपको लाइसेंस टाइप दिखाई देगा। इसके ऊपर जैसे आप कर्सर ले जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाएगा YouTube audio library licence, यानी कि इसके अंदर आपको एट्रीब्यूशन डालने की ज़रूरत है या नहीं है, आपको क्रेडिट देने की ज़रूरत है या नहीं है, वो यहाँ पे आपको मेंशन भी होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको लिखा मिलेगा नो एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड, यानी कि आप इसको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी क्रेडिट डालने की आपके डिस्क्रिप्शन में ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
और साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके सामने ही जस्ट जैसे ही आप कर्सर लेके जाते हैं तो यहाँ पे आपको डाउनलोड का भी लिंक मिलेगा। कोई भी म्यूज़िक आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप नीचे मैं आपको एक बार दिखाऊं तो ये देखिए यहाँ पे इतने सारे पेजेस हैं, आप किसी भी पेज पे जाके कितना भी म्यूज़िक जो भी आपको अच्छा लगे वो डाउनलोड कर पाएंगे। तो इसके सामने मान लीजिए ये म्यूज़िक हमें डाउनलोड करना है, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ डाउनलोड के, और ये डायरेक्टली यहीं से ही डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। देखिए आपके सामने अभी सेव के लिए आएगा, ये देखिए ये सेव के लिए आपके सामने पूछ रहा है और आप इस म्यूज़िक को कहीं पे भी सेव कर सकते हैं और इन फ्यूचर कभी भी यूज़ कर सकते हैं। अपने जब एडिटिंग करें किसी भी वीडियो की तो उस टाइम पे आप कभी भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने background music के तौर पे। तो इस तरीके से दोस्तों आपके सामने copyright free music का भंडार पड़ा है, आपको कहीं से भी और कोई भी म्यूज़िक आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, कुछ पेड वेबसाइट भी दोस्तों ऐसी हैं जिनके ऊपर आपको फ्री म्यूज़िक मिल जाता है, लेकिन वहाँ पे आपको कुछ ना कुछ पैसे देने ही पड़ेंगे, आपको कोई ना कोई सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। साथ ही साथ वहाँ पे ये भी डर होता है दोस्तों, मान लीजिए अगर आपने सब्सक्रिप्शन कंटिन्यू नहीं किया तो आपके जो पिछले वीडियोज़ हैं उनके ऊपर कोई ना कोई कॉपीराइट आ जाए। ऐसा काफ़ी लोगों के साथ हुआ, काफ़ी लोगों के चैनल पर ये चीज़ हुई है। तो आप कभी भी अगर ये चीज़ करें तो थोड़ा सा ध्यान करके देखिएगा। और अगर आपको फ्री में म्यूज़िक चाहिए तो यूट्यूब आपको प्रोवाइड कर ही रहा है, आप यहाँ से जितना मर्जी चाहें उतना ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। सारा तरीका मैंने आपको बता ही दिया।
तो I hope आपने पूरा वीडियो देख ही लिया होगा दोस्तों, और समझ में भी आ गया होगा कि कैसे आपको यूट्यूब स्टूडियो में जाके ऑडियो लाइब्रेरी का इस्तेमाल करना है और वहां से कोई भी म्यूजिक आप डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी कॉपीराइट बिल्कुल फ्री, और कोई भी कॉपीराइट आपके किसी भी वीडियो पर नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही रखते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक बने रहिए tech vlog mantra के साथ। जय हिंद, जय भारत।